Welcome to the channel, I am Simran Sahni. तो भाई ट्वेल्थ वालों, अब हमारी फ्लेमिंगो बुक आज होने वाली है कम, अरे फ्लेमिंगो नहीं, विस्तास बुक, ठीक है हाँ। तो आज होने वाली है Vistas book full on complete, क्योंकि हम करने वाले हैं अपना आखिरी चैप्टर जो है Memories Of Childhood. देखो चाइल्डहुड क्या होता है, चाइल्डहुड हमारी लाइफ की एक ऐसा स्टेज होती है जो हमें सबसे ज़्यादा याद रहती है, ठीक है। बचपन ना कभी लौट के नहीं आते और बचपन से ज़्यादा ज़िंदगी में अच्छा कुछ ही नहीं होता, बट कुछ बच्चों के लिए ऐसा नहीं हो पाता है, उनसे उनका बचपन छिन जाता है या बचपन में वो कुछ ऐसी चीज़ें देखते हैं कि कहीं ना कहीं Memories Of Childhood उनकी थोड़ी सी बिटर हो जाती हैं। तो आज आप ऐसी ही दो बच्चियों के बारे में जानोगे जिनकी Memories Of Childhood में कुछ ऐसी मेमोरीज है जिसने उन्हें कहीं ना कहीं चोट पहुंचाई। बट कहते हैं ना कि बचपन में ही जब बच्चे बहुत कुछ सीख लेते हैं तो बड़े होकर कुछ कमाल करके दिखाते हैं, तो ऐसा ही हुआ इस चैप्टर में। दो लड़कियों की कहानी हम पढ़ेंगे और ये रियल कहानी है। पहली है हमारी जो है जितकाला सा की कहानी। ये एक नेटिव अमेरिकन वुमेन है। नेटिव अमेरिकन कौन होते हैं भाई? अमेरिका जो है, अमेरिका की ज़मीन पे जो अमेरिका डिस्कवर होने से भी पहले लोग रहा करते थे ना, अमेरिका के ट्राइबल पीपल, उन्हें कहते हैं नेटिव अमेरिकन्स। इनका कल्चर कुछ ऐसा होता है, आप कुछ फोटोज़ और लगा रही हूँ मैं जिससे आप रियलिटी में American culture, native American culture को देख पाओ। इनको अमेरिकन इंडियंस भी कहते हैं, वो खुद सर्च कर लेना क्यों कहते हैं, वरना मैं हिस्ट्री पढ़ाने लगी तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो खुद देखना कि नेटिव अमेरिकन्स को अमेरिकन इंडियंस क्यों कहा जाता है, एक फैक्ट है इससे रिलेटेड। तो भाई ये होते हैं नेटिव अमेरिकन। अब अमेरिका वालों ने क्या करना शुरू करा, लगभग 1900 की बात हो गई या और थोड़े समय पहले की मान लो 1800 1900 में इन्होंने क्या करना शुरू करा, इन्होंने क्या करा, स्कूल खोले, ठीक है। और उन स्कूलों में ये नेटिव अमेरिकन बच्चों को, जो ये ट्राइबल बच्चे थे, अपने ट्राइब के कपड़े पहनते थे, लंबे बाल रखते थे, जूते नहीं पहनते थे, कपड़े के बने हुए जूते पहनते थे, अपनी भाषा बोलते थे, उन बच्चों को उठा के एक स्कूल में डालना शुरू कर दिया। और उस स्कूल का नाम था कार्लिजाइल इंडियन स्कूल। और इस स्कूल में क्यों डालते थे इन बच्चों को, जिससे इन्हें अमेरिकन बना पाए, इन्हें स्कर्ट पहनाए, इन्हें शर्ट पहनाए, इन्हें पैंट पहनाए, इन्हें वो जो है टी शर्ट पहनाए, इन्हें जूते पहनाए, इन्हें सॉक्स पहनाए, इनको चम्मच कांटों से खाना सिखाए, इन्हें इंग्लिश बोलना सिखाए, इनके बाल छोटे छोटे करके स्टाइलिश वे में बांधे। ऐसा कुछ इनको बनाने के लिए नेटिव अमेरिकन लोगों को अमेरिकन्स ने खोला अपना क्या, कार्लिजाइल इंडियन स्कूल की, कि भैया इनको मेन स्ट्रीम कल्चर मिलाएंगे, ये ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा ना रहे, मेन स्ट्रीम अमेरिकन कल्चर बने। तो ऐसे ही एक बच्चे जिसको ज़बरदस्ती उसकी ट्राइब से अलग करके इस स्कूल में डलवाया गया था, आप आज उसकी कहानी जानोगे। और ये रियल स्टोरी है। बड़े होकर इन्होंने, ये जो हमारी राइटर है इनका नाम गर्ट्रूड साइमंस है, और बड़े होकर इन्होंने जो कुछ भी सहा कार्लिजाइल इंडियन स्कूल में वो एक बुक में लिखा और उसी का चैप्टर आप आज पढ़ रहे हो। जब ये बड़े होकर राइटर बनी तो इन्होंने अपना नाम रख लिया जितकाला सा, ठीक है। तो पहली वाली कहानी में हम पढ़े हैं जितकाला सा के बारे में। अगली कहानी जो है वो बामा जी की है। बामा जी कौन है? ये एक बच्ची है जो दलित कम्युनिटी को बिलोंग करती है। तो जब ये थर्ड क्लास में थी तभी इन्होंने फर्स्ट टाइम जो है अनटचेबिलिटी को होते हुए अपने सामने देखा, एक्सपीरियंस करा, दिल पे बहुत उन्हें बुरा इफेक्ट पड़ा उसका।
मन बहुत परेशान हुआ, बट वहीं पे उनके भाई ने उन्हें समझाया कि परेशानियों का हमें हल ढूंढना चाहिए। तो बेटा तुम बहुत अच्छे से पढ़ना लिखना, जिससे कोई भी तुम्हें कभी भी किसी भी बेसिस पर डिस्क्रिमिनेट ना कर पाए और तुम सर ऊंचा करके चल पाओ। तो वो अपने भाई की बात सुनती है, बहुत बड़ी राइटर भी बनती है और जो कुछ उन्होंने अपने बचपन में सहा देखा उससे रिलेटेड उन्होंने एक इतनी बड़ी ऑथर बनी है हमारे इंडिया की, साउथ इंडिया की, जो है वहाँ पे वो जो है बहुत बड़ी राइटर्स में से एक है वो। और देखो उन्होंने बहुत कुछ अपने लाइफ में अकम्प्लिश करा। तो Memories Of Childhood को अब स्टार्ट करते हैं। ये जो इतना ही मैंने तुम्हें बताया है, आधे से ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में इससे बन के आ जाएंगे। चलो अब गौर फरमाते हैं अपनी डिटेल्स के ऊपर। तो, तो जितकाला साहब पहले पढ़ेंगे, जितकाला साहब वो कार्लाइल इंडियन स्कूल वाले की कहानी। तो वो बताती है जो मेरा पहले दिन था कार्लाइल इंडियन स्कूल में, लैंड ऑफ एप्पल्स में, वो बहुत ही ना भयानक दिन था मेरे लिए। लैंड ऑफ एप्पल्स मतलब है कि बहुत ठंडी जगह पे इनका स्कूल था ये वाला, और इस जगह पे जो इनका पहला दिन था बहुत भयानक था। इनको जो नए नए चेंजेस वहाँ पे हो रहे थे उससे ये बिल्कुल अडेप्ट नहीं कर पा रही थी। ये अपने जंगल में, अपने ट्राइब में, अपने माता पिता के, अपने ट्राइब के लोगों के साथ रहती थी। वहाँ का इन्वायरमेंट अगल जो है फॉरेस्ट एरिया का, वहाँ कोई शोर नहीं ना वहाँ कोई आवाज़ें आती थी, लोग जो है मज़े से अपनी ज़िंदगी जीते थे और इन्हें अपने कल्चर से बहुत प्यार था। अब जब इन्हें कार्लाइल इंडियन स्कूल में लाया जाती है, कहती है पहले दिन एकदम से क्या हुआ, एक बहुत बड़ा बेल फ्राई था, यानी कि एक बेल टावर था, उसमें बेल लगी हुई थी, वो बजता है टंग करके, और वो आवाज़ सुन के मेरे कानों में बहुत इरिटेशन होती है क्योंकि इतनी अजीब सी आवाज़ें, इतने शोर के मेरे कानों को आदत नहीं थी। और साथ ही के साथ में वो कहती है यहाँ स्कूल में हर बच्चे ने अपने पैरों में जूते पहन रखे हैं, और ये जो नेटिव अमेरिकन लोग होते हैं ये एक अलग टाइप के जूते पहनते हैं कपड़े के, उन्हें कहते हैं मोकैजन्स, जिसमें चलते हुए आवाज़ नहीं आती। तो वो कह रही बच्चों के चलने के जूतों के cut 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 आवाज़ आ रही है मेरे कानों के अंदर, और हर कोई इंग्लिश में बोल रहा है, एक ऐसी फॉरेन लैंग्वेज में बोल रहा है जो मुझे समझ में नहीं आ रही है। तो जैसे स्कूल में बसल नॉइज़ होती है ना, जो फ्रांस ने बताया था बसल नॉइज़ होती है, वैसे ही बसल नॉइज़ उस स्कूल में हो रही थी। कभी घंटे ही बज रही है, कभी बसल नॉइज़ है, कभी जूतों की आवाज़ आ रही है। कह रही ये सब आवाज़ें मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैं कहाँ बंद हो गई हूँ। बहुत इरिटेट होती है जितकाला साहब अपने फर्स्ट डे पे। कहते हैं फिर एकदम से क्या होता है, एक लेडी आती है, पेल फेस वुमेन, ये हमारी चैप्टर की सेकंड करेक्टर है। तीन करेक्टर है जितकाला साहब वाले में, ठीक है। क्या है इनके, इस वाले चैप्टर का नाम है cutting off my long hairs. तो इसके तीन मेन करेक्टर है, एक जितकाला सा खुद है, दूसरा है हमारी पेल फेस वुमेन, तीसरी है उनकी फ्रेंड जुडेविन, ठीक है। तो भाई ये जो है कहती है एक, एक पेल फेस वुमेन आती है, यानी कि वो वहाँ पे उनकी टीचर होगी हॉस्टल की, जो है ये जो भी उनके स्कूल के हॉस्टल की जो गार्डियन होती है वो होंगी, ठीक है। तो वो कह रही है एक पेल फेस वुमेन आती है और वो हम सब बच्चों को जो है लाइन में खड़ा कर देती है और हमें कहते हैं कि लाइन बना के हमें एक डाइनिंग हॉल तक जाना है, और फिर वो भी उनकी लाइन में लग जाती है और डाइनिंग हॉल की तरफ जा रही होती है। अब वो कहती है डाइनिंग हॉल की तरफ जब हम लाइन में जा रहे थे तो मैंने देखा बाकी नेटिव अमेरिकन लड़कियों को, और उन्होंने क्या पहन रखा था, उन्होंने बहुत टाइट टाइट ड्रेसेस वाली यूनिफॉर्म पहन रखी थी, जिसको देखकर जितकाला सा को काफ़ी शर्म सी आती है। कहती है पता नहीं इन लड़कियों ने, हम ये भी नेटिव अमेरिकन है, मैं भी नेटिव अमेरिकन हूँ, पता नहीं इन्होंने कैसे अडेप्ट कर लिया इस चीज़ को कि इन्होंने इतने टाइट फिटेड क्लोथ्स पहने हैं। उन्हें उन लड़कियों को देखकर शर्म आ रही थी। फिर वो देखती है छोटी बच्चियों को, छोटी बच्चियों को भी ऐसे ही बिल्कुल अमेरिकन ड्रेसेस में एप्रन्स पहना के, शॉर्ट जो है कपड़े पहना के, और साथ ही के साथ में उनके बाल तक कटवा रखे थे। इस फोटो में तो चलो बच्चियों के बाल लंबे लिखे हुए हैं, काफ़ी छोटे करवा दिए थे उन बच्चियों के बाल। तो वो बहुत परेशान होती है देख के कि इन्होंने हमारा क्या हाल कर दिया, हमारा सुंदर कल्चर, हमारी जो सारे तौर तरीके हैं वो सब चेंज कर रहे हैं ये। और वो बहुत बुरा लग रहा था उनको कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। कह रही मैं लाइन में आगे सीधे जैसे ही डाइनिंग रूम में जा रही थी कि पता नहीं किसी ने, मैंने अपने ऊपर एक शॉल ओढ़ रखी थी, पता नहीं किसी ने वो शॉल मेरे से यूँ ऊपर से खींच ली और मुझे बहुत शर्म आई जैसे ही वो शॉल मेरे पर से हट गई। तो मतलब कि वहाँ बच्चों को कैसा ट्रीट करा जा रहा है, एक जानवरों की तरह, लाइन में चलो, ये खाओ, ये ऐसे करो, ऐसे करो, कोई उनकी सुनी नहीं जा रही थी। और बिना उनकी परमिशन के जो उन्होंने एक शॉल अपने ऊपर कंधे पे ओढ़ रखी थी, कोई शॉल यूँ करके हटा देता है तो उन्हें बहुत बुरा लगता है। फिर वो कहती है हम डाइनिंग हॉल में एंटर करते हैं सब लाइन बना के, तो सामने से कुछ लड़कों लड़के आ रहे होते हैं लाइन में। उन लड़कों में से कहती है मैंने तीन लड़के देखे जो मुझे मेरी पार्टी के लग रहे थे, यानी कि वो भी बिल्कुल अभी नेटिव अमेरिकन ड्रेसेस में ही थे और उनके फेस पे भी वैसे ही एक्सप्रेशन था जैसे ज़ितकाला सा के था। किसका कि भाई उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था यहाँ पे, वो भी वैसा ही फील कर रहे थे जैसे ज़ितकाला सा फील कर रही थी। तो शुरुआत में जो भी बच्चा काले इंडियन स्कूल में आता होगा नेटिव अमेरिकन, वो प्रोटेस्ट करते हैं, उन्हें अच्छा नहीं लगता है यहाँ का एनवायरनमेंट। बट धीरे धीरे इतना डोमिनेट करते हैं ये स्कूल वाले कि बच्चे गिव अप कर देते हैं, बच्चों की चलती नहीं है इनके आगे। फिर उन्हें वही यूनिफॉर्म पहननी पड़ती है जो स्कूल वाले देते हैं, वैसे ही बाल रखने पड़ते हैं, वैसे ही खाना खाना पड़ता है, वही भाषा में बोलना पड़ता है। कह रही फिर हमें जो है स्टार्ट होता है खाना खाना। तो वो कह रही क्या होता है खाना खाने के समय पे एक बहुत अजीब सा सिनेरियो होता है, एक घंटी बजती है और सभी के सभी बच्चे जो है लाइन में खड़े होकर अपनी चेयर निकालते हैं। और जैसे ही सबने चेयर निकाली तो मैंने क्या करा भैया, मतलब खाने का समय हो गया, मैं उस चेयर पे बैठ जाती हूँ। बस मैं जो है पूरे की पूरे इतने सारे बच्चों के डाइनिंग हॉल में बस मैं चेयर के ऊपर बैठी हुई थी, बाकी सब बच्चे खड़े हुए थे। वो देख के मुझे बहुत शर्म आती है यार, अकेली मैं बैठ गई हूँ, ठीक है। फिर वो कह रही एक और घंटी, और मैं कह रही फिर मैं हल्की सी चेयर पर से उठती हूँ तो उतने में ही एक और घंटी बज जाती है। अब सेकेंड घंटी बजते ही सारे बच्चे चेयर पर बैठ गए। अब क्या है भैया, अब सब बच्चे चेयर पर बैठे हुए हैं और हमारी ज़ितकाला सा खड़ी हुई है चेयर से। तो कह रही मुझे बहुत शर्म आई और मैं चुपचाप दोबारा चेयर पे बैठ गई। फिर कह रही एक आदमी ना प्रेयर कर रहा था और उसकी कुछ आवाज़ आ रही थी मेरे को, तो मैंने ऊपर मुंह उठा के देखा कि कौन प्रेयर कर रहा है, कौन क्या बोल रहा है। उन्हें नहीं पता था प्रेयर कर रहा है, उन्हें लगा कोई कुछ बोल रहा है। तो कह रही जैसे ही मैं उस आदमी को ऐसे ऊंचा को चक कर देख रही थी कि वहीं पर वो पेल फेस वुमेन जो हमारी टीचर है वो मुझे घूर रही थी ऐसे जैसे मुझे बहुत डांटने वाली है। तो मैं डर गई और मैंने अपनी नज़रें फिराई और इतने मैंने देखा कि सब बच्चे बस अपने अपनी यूँ खाने की प्लेट को ऐसे देख रहे थे सर झुका के। फिर एक तीसरी घंटी बजती है, फिर सब बच्चों ने चम्मच कांटे उठाए और वो खाना शुरू कर दिया। और इतने में जो है ज़ितकाला सा कहती है मेरा को रोना आ जाता है ये इन्वायरमेंट देख के कि हम बच्चों को एक एनिमल्स की तरह ट्रीट करा जा रहा है, एक घंटे पे ये, दूसरी घंटे पे, दूसरी घंटे पे ये ये वो, ये सबको वो अडेप्ट नहीं कर पाती है और वो रोना शुरू कर देती है। तो ये इनके हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस में था ईटिंग बाय फार्मूला कि भाई ये क्या फार्मूला लग रहा है ईटिंग में, कैसे जो है ट्रीट करा जा रहा है बच्चों को। फिर वो कहती है ये तो बस ट्रेलर था, पिक्चर अभी बाकी थी। क्या होता है, उनकी जो दोस्त है जुडिविन, उसको थोड़ी बहुत इंग्लिश के वर्ड समझ में आ गए हैं। वो इनको बताती है कि बहन पता है तेरे को, मैंने उन पेल फेस वुमेन को बोलते हुए सुना है कि वो हम बच्चियों के ना बालों को काटेंगे। तो जैसे ही जुडिविन बताती है कि भाई बाल काटने की बात हो रही है, तो भाई ये काला सा बहुत डर जाती है और बहुत गुस्सा आता है उनको, कह रही क्यों बाल क्यों काटेंगे हमारे, हमारे यहाँ पे हमारे अमेरिकन कल्चर में, नेटिव अमेरिकन कल्चर में बाल कटवाना इनके लिए बहुत ही गलत था। वो कहती है बाल पता है किसके काटे जाते हैं, मेरी मम्मी ने मुझे बताया है, बाल काटे जाते हैं उन वॉरियर्स के जिन्हें कोई दुश्मन पकड़ लेता है। जैसे जंग हो रही है, किसी के जो है वॉरियर को पकड़ लिया दूसरे वाली जो है पार्टी ने, तो भाई वो उनके वॉरियर्स के बाल काट देते कि। और साथ ही के साथ वो कहती है अगर किसी की डेथ हो जाती है, कोई किसी की भी डेथ का शोक मना रहा होता है, वो बाल काटते हैं। या फिर जो कायर लोग होते हैं हमारी कम्युनिटी में, जो कायर्स होते हैं ना, उन लोगों के बाल काट दिए जाते हैं। ये बहुत गलत है, मैं तो अपने बाल नहीं कटवाऊंगी, मैं अपने लॉन्ग हेयर्स पे कभी कैंची नहीं चलने दूंगी, मैं अपनी जो है नेटिव अमेरिकन पहचान नहीं छोड़ूंगी। तो जूडिविन कहती है बहन हम कुछ नहीं कर सकते, ये लोग बहुत स्ट्रांग हैं, हम इनके आगे प्रोटेस्ट नहीं कर सकते। तो ज़ितकाला सा कहती है नहीं मैं तो प्रोटेस्ट करूंगी, मैं अपनी उम्मीद नहीं छोड़ूंगी, मैं पहले ट्राई करूंगी। तो उन्होंने गिव अप नहीं करा कि ठीक है ठीक है भाई काटते हैं तो काट देंगे मैं, तो वो गिव अप नहीं करती, वो कहते नहीं मैं तो अपने बालों को कट नहीं होने दूंगी। इतने में ही क्या होता है, वो अपने दिमाग में एक प्लान बनाती है एंड what she did, वो जो है आसपास में देखती हैं जब कि भैया स्कूल में कोई नहीं दिख रहा, तो उन्हें एक सीढ़िया सी दिखती है, वो उन सीढ़ियों पे चल के जाती हैं। सीढ़ियों पे चल के वो ऊपर जाती है, एक हॉल से मुड़ती हुई एक कमरा आ जाता है। उस कमरे में तीन चार बेड रखे हुए थे और साथ ही के साथ में कर्टेन्स वगैरह लगे हुए थे और पूरा अंधेरा हो रखा था उस कमरे के अंदर। तो ये डरी सहमी हुई उस कमरे में एंटर करती हैं और अब जो है इनके कहती है मेरे चलते हुए ना जूतों में से बहुत आवाज़ आ रही थी, क्योंकि अब मुझे स्कूल वाले शूज़ पहना दिए गए हैं, मेरे मोकैसिन्स जो मेरी पहचान थी, मेरे कपड़े के जूते इन लोगों ने मुझसे छीन लिए, यानी कि उनको भी अब यूनिफॉर्म बच्चों की ना अमेरिकन वालों की जैसे नॉर्मल यूनिफॉर्म होती है वो इनको पहना दी थी उन्होंने, ठीक है। वो कह रही मैंने देखा कि अच्छा मैं ना बेड के नीचे छुप जाती हूँ, तो वो एक बेड के नीचे जाके जो है हॉस्टल के कमरे के छुप जाती है और कह रही मैं छुप गई नीचे और मुझे जो है बहुत डर लग रहा था, ऐसा लग रहा अभी कोई आ रहा है, अभी कोई मुझे पकड़ने आ जाएगा। और इधर उधर से मुझे हॉल में से मेरे नाम की लेने की आवाज़ें आ रही थी, हर कोई मुझे ढूंढ रहा था नीचे, और जुडिविन की भी मुझे आवाज़ आ रही थी, सब मुझे ढूंढ रहे थे। और इधर उधर क्यों ढूंढ रहे हैं कि उनके बाल कट करे जाए सिजर से। अब इतने में ही क्या होता है, वो कह रही पता नहीं इतनी सारी लड़कियां और जो है एक आध टीचर जो है हमारे कमरे में आ जाती है, जिस कमरे में मैं छुपी हुई थी बेड के नीचे, और वो आते सार क्या करते हैं ट्रंक के नीचे देखते हैं, खिड़की के आगे पीछे हर जगह देखते हैं, और पता नहीं किसी एक लड़की ने क्या करा, कर्टेन्स हटा दी। अब कर्टेन हटाने से क्या हुआ, वो कमरे में बहुत तेज़ सनलाइट आने लगी, रोशनी आने लग गई। और फिर जो है वो कहती है मैं पकड़ी जाती हूँ, एक लड़की ने बेड के नीचे देखा और मैं वहाँ छुपी पड़ी थी। उसके बाद मुझे यही याद है कि मेरे को जो है एक जैसे पपेट होती है ना, उसको ऐसे उठा के इधर से उधर फेंका जाता है। समझ लो तुम एक डॉल को तुमने उठा लिया और तुम उसे फेंक रहे हो इधर उधर। कह रही मैंने बहुत रेजिस्ट करा, बहुत मैंने खुद को छुड़ाने की कोशिश करी, उन्होंने मुझे नहीं छोड़ा। उन्होंने उन्होंने मुझे जो है ज़बरदस्ती वो क्या करती हैं, उनको उठा के वहाँ से ले जाते हैं, वो लड़कियाँ खींच के उन्हें ले जाती हैं, एक चेयर पे जाके बैठा देती है। और कह रही लेस लास्ट थिंग जो मुझे याद है वो बस यही याद है कि कैंची जो है मेरे यहाँ गर्दन पे लगती है और उसका एहसास मुझे होता है कि मेरी जो लॉन्ग थिक ब्रेड थी, जो मेरी बालों की लंबी प्यारी चोटी थी, उसको ये कट कर देते हैं। और कहती जैसे ही मेरे बाल कटते हैं वैसे ही मेरी स्पिरिट बहुत डाउन हो जाती है। उसी समय मैं बिल्कुल गिव अप कर देती हूँ, मैं बहुत परेशान हो जाती हूँ। इन्हें याद आती है फिर कि क्या मेरी मम्मा ने मुझे समझाया था हमारे बालों की इंपॉर्टेंस और क्या हो रहा है मेरे साथ जब से मैं स्कूल में आई हूँ, और फाइनली वो गिव अप कर देती है। अब वो कहती है पूरा दिन मैं जो है स्कूल में मैं बहुत परेशान बैठी होती हूँ, उनके बाल अब कट जाते हैं, ठीक है, उनकी नेटिव अमेरिकन पहचान उनसे छिन जाती है, बट कहती है not one single soul came to console me, कोई एक जना मेरे को कंसोल करने नहीं आया, ना कोई टीचर ना कोई बच्चा कि बहन कोई बात नहीं परेशान मत हो। जैसे कभी मैं परेशान होती थी तो मेरी मम्मी मेरे पास होती थी मेरे को जो है प्यार करने के लिए, समझाने के लिए। आज मेरे से सब कुछ छिन गया है, मेरी पहचान, मेरे घर वाले, और मैं सिर्फ और सिर्फ एक जानवर बन चुकी हूँ और ये लोग मेरे हर्डर्स हैं, ये मुझे आप अपने तरीके से चलाएंगे। एंड वैसे जो है अभी तो उन्होंने गिव अप कर दिया था, बहुत परेशान थी, बट एट the end आपको समझ में आ चुका है कि उन्होंने कभी गिव अप नहीं करा। बड़े होके उन्होंने ऐसी ऐसी आपको पता नहीं है बुक्स लिखी हैं जहां उन्होंने ये कार्लाइल इंडियन स्कूल में जो कुछ भी हुआ, बच्चों पे अत्याचार हुआ, टॉर्चर हुआ, जो भी हुआ, उस सबका पर्दा फाश करा है, ठीक है। तो विद this ये वाला आपका टॉपिक कंप्लीट होता है। अब हम पढ़ेंगे अपना नेक्स्ट चैप्टर, यानी कि इस चैप्टर का पार्ट टू जो है we too are human beings written by Bama. इसमें हम पढ़ने वाले हैं बामा के बारे में, जो एक बहुत छोटी सी प्यारी सी बच्चे हैं, सिर्फ थर्ड क्लास में, and she belongs to a Dalit community, ठीक है। तो ये एक दलित फैमिली को बिलोंग करती हैं और ये कहती है कि भाई पता है तुम्हारे को, जब मैं स्कूल जाती हूँ ना और जब मेरे स्कूल की छुट्टी होती है तो भाई स्कूल से वापस आने में ना मेरे को जो है रास्ता तो बहुत छोटा सा है, दस पंद्रह मिनट का रास्ता है, बट मेरे को लगता है कम से कम आधे घंटे अपने स्कूल से घर आने में। क्यों भाई? क्योंकि मैं क्या करती हूँ, अभी एक्टिवा पे इधर उधर गेड़ी नहीं मारती है, ये क्या करती है, कहती है मेरे बस्ता होता है मेरे इधर कंधे पे, बैग होता है एक शोल्डर पे, एक तरफ ही टांगती हूँ, दोनों तरफ नहीं, ठीक है। एक तरफ मेरा बैग होता है, दूसरी तरफ पूरा मोहल्ला होता है और मोहल्ले में लगी हुई चकाचौंध। तो ये घूमते हुए जाती है, कह रही पूरा आधा घंटा लगता है मुझे, मैं एक एक दुकान पे एक एक जगह पे रुक के पूरा माहौल एंजॉय करती हूँ और तब अपने घर पहुँचती हूँ। तो चलो हम भी बामा के साथ उनके स्कूल से घर तक के सफ़र को देखते हैं। और एक दिन ऐसा ही होता है कि जब उनका ये स्कूल से घर तक का सफ़र चल रहा होता है तो वो कुछ ऐसा देखती है कि उन्हें लाइफ की कुछ रियलिटी समझ आती है। जब एक दिन ऐसे ही वो स्कूल से घर जा रही थी तो वो देखती है कि एक जो है अंकल के साथ उनकी कम्युनिटी के वो अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस होता हुआ देखती है और उस दिन समझ में आता है कि उनकी कम्युनिटी के लोगों के साथ कैसा व्यवहार करा जाता है by the upper caste and उसका क्या इफेक्ट पड़ा उनकी लाइफ पे, ये आप जानोगे चैप्टर के एंड में। So let's begin with the chapter. तो भाई क्या कहती हैं ये बामा, बामा की स्कूल की छुट्टी होती है, बैग लटका के ये चलती है, भैया घर जाऊंगी, रास्ते में सब कुछ देखते हुए। सबसे पहले रास्ते में क्या आता है, मैंने सब मेंशन कर दिया है। सबसे पहले रास्ते में मदारी आता है, बंदर बंदर देखते हैं। उसके बाद पता है इनकी यहाँ क्या हो रहा होता है, एक साइकिल वाला है, वो लगातार तीन तीन दिन तक साइकिलिंग करता रहता है और जो है उसको मोटिवेट करने के लिए लोग उसकी यहाँ शर्ट की पॉकेट के ऊपर नोट चिपकाते रहते हैं कि तू और साइकिलिंग कर, तू और साइकिलिंग कर। फिर वो कहती है मैं मरियाता टेम्पल के बाहर देखती हूँ, जो भी प्रसाद बट रहा होता है उसको देखती हूँ। फिर गांधी जी के स्टैचू पे पहुँच जाती हूँ, उसके आसपास भी बहुत पकवान बिक रहे होते हैं। फिर कहती है मैं खड़े होकर स्ट्रीट लाइट को देखती हूँ जिनके रंग बदल रहे होते हैं, कभी ब्लू से वॉयलेट, कभी ये से वो। फिर तो है वो कहती है कि एक दुकान होती है और उसके आसपास में कुछ हंटर जिप्सीज बैठे होते हैं, कुछ बंजारे बैठे होते हैं जिनके पास एक अजीब सा जानवर होता है जिसको कहते हैं लेमूर, ठीक है, मैं कोशिश करूंगी फोटो मिली तो लगा दूंगी लेमूर्स की। और वो क्या करते हैं, वो नीडल्स बीड्स वगैरह के जो है मालाएं वगैरह, नीडल बेच रहे होते हैं, बीड वगैरह की माला वगैरह वो बेच रहे होते हैं। फिर वो कहते हैं मैं आगे जाती हूँ तो कहीं ना कहीं कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ वाले स्टेज लगा के बैठे होते हैं, वहाँ पे मैं उनको देख लेती हूँ क्या कर रहे हैं वो। और कहती है जब कुछ ज़्यादा नहीं दिख रहा होता तो मैं कॉफ़ी शॉप्स के बाहर खड़ी हो जाती हूँ, वहाँ कॉफ़ी शॉप्स के बाहर खड़ी होती हूँ और देखती हूँ कि कैसे वो कॉफ़ी शॉप वाला जो वेटर होता है वो कॉफ़ी को यूँ एक कप से दूसरे कप में डालकर ठंडा कर रहा होता है। आगे जाती हूँ तो देखती हूँ कि कैसे कुछ लोग जो है प्याज काटते हुए उनकी आंखों में से पानी आ रहा होता है तो इधर मुँह करके प्याज काट रहे होते हैं। और फिर जो है मैं आगे पहुँच जाती हूँ सब्जी मंडी वाली तरफ, जहाँ पे अलग अलग तरीके की सब्जियाँ बिक रही होती है। हाँ, कहीं पे पपेट शो भी हो रहा होता है, कहीं पे स्ट्रीट प्ले भी हो रहे होते हैं। और फाइनली वो जो है सब्जियाँ बिकते हुए देखती है, अलग अलग जो ठेलों पे बिक रही होती है। ट्रीज़ देखती हैं, आलमंड ट्री दिखता है उनको एक रास्ते में, और फ्रूट्स देखती है जो अलग अलग बिक रहे होते हैं, जो सीज़न के फ्रूट्स होते हैं ना, अलग अलग फ्रूट्स देखती हैं ठेलों पे बिकते हुए। लास्ट में कहती हैं मैं हलवाइयों की गली में पहुंचती हूँ, वहाँ हलवाई वाले स्नैक्स मिल रहे होते हैं, कोई कोई पकौड़े मिल रहे हैं और कोई बर्फ़ी मिल रही है, मिठाई मिल रही है। और लास्ट में एक ठेला होता है जिस पे वो मिल रही होती है, उसको वो नहीं कहते हम वो चुस्की जो होती है हमारी, गोला बर्फ़ का जो गोला होता है वो बिक रहा होता है। ये सब देखते देखते मैं मज़े से अपने घर पहुंचती हूँ। अब कह रही एक दिन ऐसे ही हुआ कि मैं ये सब देखते हुए अपने घर जा ही नहीं थी कि सडनली मैंने नोटिस करा हमारी जो है कम्युनिटी के लोगों को वो क्या कर रहे थे, वो आसपास में कह रही एक थ्रेशिंग ग्राउंड बना हुआ था। What is threshing ground? वहाँ पे अनाज को ना, अनाज के अंदर से वो जो कण होते हैं वो निकाले जाते हैं, मतलब कि काम चल रहा था एग्रीकल्चर रिलेटेड। कह रही मेरी कम्युनिटी के बहुत सारे लोग वहाँ पे काम कर रहे थे, वहाँ पे जानवर भी बंधे हुए थे, गाय भैंसे वगैरह सब बंधी हुई थी, बकरियाँ बकरियाँ सब वहाँ पे लगी हुई थी और सब अपना काम कर रहे थे, सब अपने काम में व्यस्त थे। और वहाँ पे एक अपर कास्ट लैंडलॉर्ड था वो बैठा हुआ था एक किनारे पे, जैसे वो पत्थर का किनारा सा नहीं बना होता रोड में, वो वहाँ बैठा हुआ था। एक बोरा रख रखा था उसने ज़मीन पे, वो जो है पेवमेंट सा बना हुआ था उस पर, वो मोटा सा उस पर बैठा हुआ था, ठीक है। अब वो कह रही वो वहाँ बैठा हुआ था पालथी लगा के। इतने में मैंने देखा मेरी कम्युनिटी के एक एल्डर अंकल थे, एनसीईआरटी वाली फ़ोटो देखो इस पर, वो आ रहे थे और उनके हाथ में था एक पैकेट, पैकेट क्या पन्नी थी समझ लो उनके हाथ में, और उसने उन्होंने अंकल ने पन्नी को, वो बहुत रिनोन्ड एल्डर हैं हमारी कम्युनिटी के अंकल हैं, वो बहुत रिस्पेक्ट करते हैं सब उनकी, उन्होंने उस पन्नी को ऐसे ऊपर से उसकी स्ट्रिंग से पकड़ा हुआ था और ऐसे स्टाइल में पकड़ा हुआ था कि भाई पन्नी गिर सकती थी, बट वो पन्नी को ऐसे पकड़ के ला रहे थे कि उनका हाथ टच ना हो जाए पन्नी पे, वो टच ना करे पन्नी को। और उसके अंदर कह रही मुझे लिफाफा देख के उस पर ऑयल का स्टीम था, मुझे लगा इसमें वड़ाई होगी, एक टाइप का पकौड़े वाला स्नैक होता है, फ्राइड स्नैक होता है। कह रही अंकल ऐसे चला के ला रहे थे कि मुझे बड़ी हंसी आ रही, मुझे लगा ये अंकल कुछ जोक कर रहे हैं, कुछ मजाक कर रहे हैं, इस तरीके से जो ये पन्नी को पकड़ के ला रहे हैं। फिर वो अंकल वो पन्नी को लेके ऐसी ही जाके दे देते हैं उस लैंडलॉर्ड को, वो उसमें से वड़ाई निकाल के खा जाता है। मैं घर गई और मैंने अपने भैया को ये पूरी स्टोरी बताई कि भैया भैया ऐसे ऐसे मैंने होते हुए देखा है, और मैंने बहुत हंसते हुए मैं उन अंकल की तरह चल के अपने भैया को पूरा सीन नरेट करा, बट मेरे भैया को बिल्कुल हंसी नहीं आती है। और उस दिन मेरे भैया ने मुझे बताया कि ये सब क्यों हो रहा है। उन्होंने कहा बेटा ये हंसने की बात नहीं है, जो कुछ लोग हैं जो है आप मान लो कि वो बताती हैं उनको, उनका भैया बताते हैं कि हमारी जो कम्युनिटी है, हमारी कास्ट के लोगों के साथ ये डिस्क्रिमिनेशन होता है, और जो है जो अपर कास्ट के लोग हैं वो जो है नहीं चाहते कि हम उनकी चीज़ों को टच करें, अगर हम उनकी चीज़ों को टच कर देंगे तो वो पॉल्यूट हो जाएगी, इसलिए जो है अंकल उस पैकेट को ऐसे पकड़ रहे थे कि उनका हाथ उस पर टच ना हो जाए। अब जब मामा को पता चलता है कि ये रीज़न है कि वो अंकल उस पन्नी को ऐसे पकड़ के ला रहे थे, तो वो कह रही मुझे बहुत गुस्सा आया, मेरे को याद आ रहा वो वड़ाई का पैकेट, और कह रही क्यों ये क्या मतलब क्या मैटर है, ये क्या मतलब है इस बात का कि अगर हम उसको टच कर देंगे तो वो पॉल्यूट हो जाएगा, we too are human beings, ऐसा कोई किसी के साथ कैसे कर सकता है, उन्हें बुरा लगता है। कह रही मेरा मन करा मैं जाऊँ और मैं जाके उस वड़ाई को खुद टच करूँ और फिर वो जो है मैं उसको पूरा छू दूँ उसको, फिर देखती हूँ क्या होगा। और कहीं ना कहीं उन्हें बुरा लगता है। कह रही हमें ये सब करना क्यों पड़ रहा है, हमारी कम्युनिटी के इतने बड़े रिस्पेक्टेबल अंकल हैं वो, उन्हें क्यों ये छोटे छोटे काम करने पड़ रहे हैं उस लैंडलॉर्ड के लिए। ठीक है वो हमें पैसा देते हैं, हम अपना काम करें, जो भी एग्रीकल्चर का काम है हमारा, ये एरेंट्स, एरेंट्स मतलब होता है छोटे मोटे काम करना किसी और के लिए, हम उनके ये काम क्यों करें, हमें भी रिस्पेक्टेबल रहना चाहिए, हम इनके ये काम क्यों नहीं करने चाहिए। तो वो बहुत परेशान हो जाती है। फिर उनके भैया उन्हें बताते हैं एक बार बेटा मेरे साथ भी ऐसा हुआ था। वो जो है क्या होता है, इनके भैया आए हुए होते हैं तो ये क्या करते हैं दूसरे वाले गांव में किसी लाइब्रेरी में कोई बुक वुक लेने जाते हैं। तो जब भैया वापस आ रहे होते हैं बामा के, अन्ना बोलती हैं उनको, because south Indian स्टोरी है ये आपकी, ठीक है। तो वो बताते हैं, स्टोरी नहीं है, रियल लाइफ एक्सपीरियंस है। तो वो कह रही मेरे अन्ना भी एक बार गए हुए थे जब गाँव से आ रहे थे दूसरे वाले गाँव से, तो रास्ते में एक अंकल उन्हें रोक के पूछते हैं बेटा तुम्हारा नाम क्या है, तो वो नाम बता देते हैं। तो उसके बाद वो अंकल उससे पूछते हैं उनके बामा के भाई से कि Thambi where do you live, कि आप रहते कहाँ हो, अब और कौन सी स्ट्रीट पे रहते हो, कौन सी स्ट्रीट पे आप रहते हो, ये पूछते हैं। अब कौन सी स्ट्रीट पे रहते हो उसे पूछने का मतलब ये होता है कि जिससे पता चल जाए कि हर कम्युनिटी के अलग अलग स्ट्रीट्स बनी होती है, जिससे उस आदमी को पता चल जाए कि जो बामा के भैया हैं वो जो है दलित है या फिर नहीं है। तो वो कह रहे मेरे साथ भी बेटा हुआ है ये सब। तो बामा बहुत परेशान हो जाती है। तो फिर बामा के भैया उन्हें समझाते हैं कि अगर तुम्हें इन सब चीज़ों को फेस नहीं करना अपनी लाइफ में, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें भी रिस्पेक्ट मिले, सब तुम्हारे को जो है अच्छे से बात करे, अच्छे से ट्रीट करे बेटा, तो बहुत अच्छे से अपनी पढ़ाई पर ध्यान लगाओ, क्लास में नंबर वन आओ और देखना सब तुमसे बात करेंगे, सब तुम्हारे दोस्त बनेंगे। तो मामा कह रही उस दिन से मैंने अपने भाई की बात को जो है गांठ बांध ली, मैंने बहुत मेहनत करी, बहुत पढ़ाई करी और मैं क्लास में नंबर वन आती थी। उसके बाद मेरी क्लास के हर बच्चा मेरा दोस्त बन गया। तो इसलिए मामा के भैया ने जो उनको एक लाइफ लॉन्ग लर्निंग लेसन दिया, उन्होंने उसको इम्प्लीमेंट करा और आज बामा एक बहुत बड़ी राइटर बनी और उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत कुछ अकम्प्लिश करा। तो विद दिस ये पूरी विस्तास बुक होती है हमारी कंप्लीट। एंड गाइस अब बताती हूँ आपको कि ये जो पूरी बुक है आपकी फ्लेमिंगो विस्तास, मैंने एक एक चैप्टर पढ़ा दिया है, एनिमेटेड सीरीज आपकी कवर हो चुकी है, वन शॉट ऑलरेडी गिवन है, तो जल्दी जाओ सभी चैप्टर्स को पढ़ लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है प्लेलिस्ट का क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश की। अब बात आती है आप जब चैप्टर्स पढ़ लेंगे तो क्वेश्चन आंसर्स की, तो बेस क्वेश्चन सीरीज मेरे चैनल पे गिवन है, उसकी प्लेलिस्ट गिवन है, वहाँ से जाके आप क्वेश्चन देखो। अगर आपने मेरी बताया कि दस पंद्रह क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लिए तो वो आपको एग्जाम में ज़रूर दिखेंगे और उनको प्रैक्टिस करने से एग्जाम का कितना ही डिफिकल्ट लेवल का क्वेश्चन आ जाए आप उसका आंसर कर पाओगे। नोट्स के लिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी चेक करो, वहाँ पे मैं हर नोट्स को अपलोड करती हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, जाके उसका स्क्रीनशॉट क्लिक करके प्रिंट आउट निकलवा लेना, दैट्स इट. एंड हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and best of luck. जल्दी जाओ इंग्लिश को कंप्लीट करो एंड अब कमेंट भी कर दो आज फुल सिलेबस कंप्लीटेड, क्योंकि अब हमारा फुल सिलेबस हो गया है complete. So bye bye, will meet in the next video जहाँ पे हमारा रिवीजन बैच स्टार्ट हो जाएगा।